नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gurukul Steno एवं Typing Classes Jodhpur में। दोस्तों, राजस्थान विधानसभा रिपोर्टर परीक्षा की भर्ती हेतु विज्ञप्ति जारी हो चुकी है, तो इस वीडियो में हम विस्तार से बात करेंगे भर्ती के बारे में कि इसमें क्या योग्यता रखी गई है, क्या स्पीड है और कैसे आपका एग्ज़ाम होगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखें। तो सबसे पहले बात करते हैं विज्ञप्ति की कि इसमें कितने पद आए हैं। तो इसमें टोटल आठ पद है, जिसमें से छः हिंदी के हैं और दो इंग्लिश स्टेनो के हैं। और इसमें जो स्पीड मांगी गई है हिंदी और इंग्लिश दोनों के लिए 140 शब्द प्रति मिनट की मांगी गई है। और साथ ही इसमें टाइप की स्पीड मांगी गई है 50 शब्द प्रति मिनट की। और साथ में इसकी योग्यता रखी गई है ग्रेजुएशन, यानी कि आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। तो ये तो बात हो गई शैक्षणिक योग्यता की। अब बात करते हैं एज की। तो इसमें एक जनवरी 2024 को 18 वर्ष से 40 वर्ष के बीच में आयु होनी चाहिए। और ये ऑनलाइन आवेदन है, यानी विधानसभा की वेबसाइट पे जाके आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इसकी लास्ट डेट है 8 जून 2023 को। अब अपन बात करते हैं जो दिशा निर्देश इसमें दे रखे हैं उनकी हम बात करते हैं। तो सबसे पहले ये नॉर्मल दिशा निर्देश दे रखे हैं कि आपको ऑनलाइन वेबसाइट पे जाना है। ये यहाँ पे वेबसाइट दे रखी है assembly dot Rajasthan dot G O V dot in. तो इस पे आपके ऑनलाइन आवेदन का लिंक दे रखा है, जिस पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं। और एक बात इसमें विशेष रूप से कि अगर आप हिंदी का आवेदन करना चाहते हैं तो वहाँ पे हिंदी का अलग से लिंक दे रखा है और इंग्लिश में आवेदन करना चाहते हैं तो उसका अलग से लिंक दे रखा है। और आप दोनों में आवेदन कर सकते हैं और दोनों के लिए अलग-अलग करना होगा, ठीक है। अब बात करते हैं अपन परीक्षा की कि किस तरह से इसमें परीक्षा होगी। तो सबसे पहले आपका टेस्ट होगा स्टेनो का, यानी इसमें कोई भी रिटन टेस्ट नहीं है, डायरेक्ट स्टेनो टेस्ट होगा, जो कि आपके होगा 10 मिनट का, 140 शब्द प्रति मिनट की गति से, चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो। और फिर उसको आपको वापस उसका अनुवाद करना है 2 घंटे और 20 मिनट के अंदर। तो ये होगा आपके सबसे पहले स्टेनो का टेस्ट 10 मिनट का, 140 शब्द प्रति मिनट की गति से, जिसमें आपको यहाँ पे दे रखा है कि 140 से कम मिस्टेक लानी है, यानी 140 से जिसके ज़्यादा मिस्टेक होगी वो ऑटोमेटिक परीक्षा से बाहर हो जाएंगे और जिससे 140 से कम मिस्टेक होगी वो अभ्यर्थी पास माने जाएंगे। फिर उसके बाद में आपकी सेकंड परीक्षा होगी, वो होगी टाइपिंग की, यानी टंकण परीक्षा, जो 10 मिनट की होगी। इसके लिए इसमें स्पीड मांगी गई है 50 शब्द प्रति मिनट की। ध्यान रहे इसमें जो ये टाइपिंग होगी वो होगी मंगल फॉन्ट में। कृतिदेव इसमें नहीं है, इसमें जो टाइपिंग होगी वो मंगल फॉन्ट पे होगी, चाहे स्टेनो की बात करें चाहे टाइपिंग टेस्ट की बात करें, दोनों मंगल फॉन्ट में होगी। अब सबसे बड़ी बात कि दोनों टेस्ट इसमें पास करना आपको ज़रूरी है, यहाँ पे स्पष्ट रूप से दे रखा है। पहला पॉइंट तो ये दे रखा है कि 140 अथवा इससे कम अशुद्धि वाले अभ्यर्थी को उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा, यानी 140 से आपके मिस्टेक कम है तो आपको पास घोषित किया जाएगा। फिर दूसरा पॉइंट इसमें दे रखा है कि प्रथम चरण यानी कि जो स्टेनो का टेस्ट होगा उसमें जो पास होगा यानी जिसके 140 से कम मिस्टेक होगी, सिर्फ वही द्वितीय चरण यानी कि जो टाइपिंग टेस्ट है उसमें बैठ सकेंगे। ठीक है। फिर इसमें जो तीसरा पॉइंट दे रखा है कि अभ्यर्थी की वरीयता प्रथम चरण की परीक्षा के आधार पर निर्धारित की जाएगी, यानी कि जो आपका स्टेनो का टेस्ट होगा उसमें आपके जो नंबर मिलेंगे या जो गलती आएगी उसके आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। लेकिन आपको सेकंड जो स्टेप है यानी कि जो टाइपिंग परीक्षा है वो भी उत्तीर्ण करना अनिवार्य है, यानी कि जो टाइपिंग टेस्ट होगा उसके आपके नंबर नहीं जुड़ेंगे, लेकिन वो पास करना ज़रूरी, यानी कि 50 शब्द प्रति मिनट की गति से उसको पास करना ज़रूरी है। लेकिन जो फाइनल मेरिट बनेगी वो बनेगी स्टेनो के आधार पर। जो आपका ये पहला टेस्ट होगा स्टेनो का 10 मिनट का जो होगा 140 की स्पीड से, उसके आधार पर आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। तो इसमें कोई भी रिटर्न नहीं है, डायरेक्ट पहला स्टेनो एग्ज़ाम है, उसमें अगर पास हो जाते हो तो फिर आपका टाइपिंग एग्ज़ाम होगा। तो ये थी परीक्षा के बारे में जानकारी। उसके बाद में कुछ सामान्य इसमें दिशा निर्देश दे चुके हैं जो आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा एक बार एग्ज़ाम फॉर्म भरने से पहले। तो ये थी इसके बारे में जानकारी कि कैसे इसमें एग्ज़ाम होगा और कितनी स्पीड है और कौन सी इसमें फ़ॉन्ट आएगी। ध्यान रखिए इसमें मंगल फ़ॉन्ट होगी। वापस एक बार देख लीजिए इसको। सबसे पहले कि ये जो आपके आठ पद है जिसमें से छः हिंदी के हैं और 140 शब्द प्रति मिनट की गति मांगी गई है और टाइपिंग में 50 की स्पीड और आपकी योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन पास। फिर जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो है कि एग्ज़ाम कैसे होगा, तो वो आपको बता दिया है पहले भी, अब वापस बता देते हैं कि जो पहला टेस्ट होगा वो आपके स्टेनो का होगा, जिसमें आपका 10 मिनट का डिक्टेशन होगा 140 के स्पीड से, चाहे आप हिंदी से हैं चाहे इंग्लिश से। और टाइम आपको उसको अनुवाद करने का टाइम मिलेगा दो घंटे और 20 मिनट का। और इसमें जिसके भी जो ये पहला स्टेनो का एग्ज़ाम होगा उसमें 140 से कम मिस्टेक आएगी वो पास माना जाएगा और वो सेकंड परीक्षा में यानी कि जो टाइपिंग की टाइपिंग का टेस्ट होगा 10 मिनट का, उसमें बैठ सकता है। लेकिन जो मेरिट बनेगी वो आपकी बनेगी स्टेनो के आधार पे, यानी स्टेनो में आपके कम मिस्टेक आएगी या ज़्यादा नंबर आएंगे उस आधार पे आपकी मेरिट बनेगी। और जो टाइपिंग टेस्ट और स्टेनो टेस्ट है वो दोनों होगा मंगल फॉन्ट पे। हिंदी वालों के लिए विशेष है क्योंकि लगभग सभी एग्ज़ाम कृतिदेव में होता है, लेकिन इसमें विधानसभा में ये आपके मंगल फॉन्ट पर होगा, यानी कि आपको मंगल टाइपिंग आनी चाहिए, यूनिकोड मंगल फॉन्ट। आप नेट पे जाके इसका की लेआउट देख सकते हैं कि कैसे मंगल फॉन्ट का कीबोर्ड होता है। तो ये थी परीक्षा के बारे में जानकारी। अब विशेष सूचना कि गुरुकुल के द्वारा रिपोर्टर की परीक्षा के लिए बैच स्टार्ट किया जा रहा है, जो कि सोमवार से यानी उनतीस मई से स्टार्ट होगा। ऑनलाइन लाइव क्लास का बैच होगा जिसमें आप प्रवेश लेकर अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हो, जिसमें आपको रोज़ाना एक घंटे की लाइव क्लास मिलेगी, आउटलाइंस मिलेगी और रोज़ाना ऑनलाइन टेस्ट होंगे जो कि वेबसाइट पे होंगे। और उसके अलावा भी आपको और भी हिंदी के नोट्स वगैरह मिलेंगे। साथ ही आपको टेस्ट सीरीज़ की सुविधा भी मिलेगी। अगर आप टेस्ट सीरीज़ भी लेना चाहते हैं टेस्ट सीरीज़ भी ले सकते हैं, जिसमें आपके डेली के नियमित रूप से टेस्ट होंगे, दो से तीन टेस्ट, और उसमें ऑटोमेटिक आपकी कॉपी चेक हो जाएगी। तो अगर आप रिपोर्टर भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद है। आप इसमें आज ही अपना प्रवेश लें। तो ये थी रिपोर्टर के बारे में जानकारी। धन्यवाद।